एक बहुत ही ख़ास टिप है दोस्तों, जब भी आप गर्मियों की सब्जियां लगाने के लिए सीड्स खरीदें तो दोस्तों मार्च का फर्स्ट वीक चल रहा है और लगभग आप सभी ने अपने गार्डनिंग के सारे काम कर लिए होंगे। मैंने भी लगभग कर ही लिए हैं, बस कुछ-कुछ चीज़ें रह गई हैं तो उनको करने लगी हूँ। जैसे विंटर की ये लास्ट बीन्स हार्वेस्ट कर रही हूँ, इसके बाद ये ग्रो बैग खाली कर लूँगी। आप लोगों ने यदि अभी तक गार्डनिंग के वो ज़रूरी काम नहीं किए हैं तो घबराइए मत, अभी भी हमारे पास वक्त है। पंद्रह मार्च तक हमें सारे काम कर लेने हैं, जैसे प्रूनिंग, रिपोर्टिंग, नए सब्जियां लगाना, प्लांट लगाना, बहुत सारा काम आप अभी भी कर सकते हैं। तो देखिए मेरे साथ कि मैं अभी और क्या-क्या काम करने वाली हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ jyoti ale, मध्य प्रदेश से आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों करते करते भी बहुत सारा काम रह गया है, जैसे रिपोर्टिंग करना। मेरे पास ना गमला नहीं था और ये गमला चिटक गया था, तो उस वजह से इसकी रिपोर्टिंग लेट हो गई है। तो आज मैं अपने इस मोर पंखी की रिपोर्टिंग करने लगी हूँ। देखिए बुरी तरह से रूट बाउंड हो गया है। रिपोर्टिंग, प्रूनिंग, खाद देना, कटिंग लगाने का सबसे बेस्ट सीजन फरवरी होता है। करते करते भी ये पौधा रह ही गया था, लेकिन कोई बात नहीं। तो अभी हमारे पास वक्त है, हम अभी भी रिपोर्टिंग कर सकते हैं। मैं इसके रूट बॉल को पूरा छांट दे रही हूँ क्योंकि बहुत बुरी तरह से रूट बाउंड हुआ था, तो इसको पूरा आधा कट कर ले रही हूँ। आपने भी यदि अभी तक अपने पौधों को रिपोर्ट नहीं किया है तो अभी भी वक्त है, आप पंद्रह मार्च तक ये काम कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपके सामने ही कर रही हूँ इसे, और इसको करने का तरीका यही है, मैंने इसके रूट बॉल को छांट दिया है। ये नया गमला लेके आई हूँ और देखिए गमले में हमेशा याद रखें उसमें नीचे छेद होना ज़रूरी है। गमले की ही टूटी हुई टुकड़ी इस तरह से उल्टी रखूँगी मैं। उल्टा इसलिए रखना है क्योंकि फ्लैट रखेंगे तो वो छेद में चिपक जाता है और उससे एक्स्ट्रा पानी नहीं निकलता है। तीन चार इंच मिट्टी इसमें भर के नीचे उसका अच्छा बेड तैयार कर लिया है और अब इसने इस पौधे के रूट बॉल को सीधा इसमें रख के मिट्टी अच्छे से फिल कर दूंगी। मिट्टी भरने के बाद आप एक लकड़ी की मदद से या किसी और टूल की मदद से इसमें इस तरह से ऐसे चुभोएं उसको, मतलब मिट्टी को ऐसे करने से क्या होता है ना, नीचे तक मिट्टी चल जाती है और इसमें एयर पॉकेट नहीं बनता है। तो ये एक ज़रूरी स्टेप है। तो इस तरह से मैंने अपने मोर पंखी को रिपोर्ट कर लिया है। अब इसको पानी दे दूँगी। तो आप भी घबराएं मत, आपने अभी अपने प्लांट को रिपोर्ट नहीं किया है तो अभी भी वक्त है, आप कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं मैंने कौन-कौन सी सब्जियां लगा ली हैं और कौन-कौन सी लगाने वाली हूँ। दोस्तों, गर्मी की सब्जियों में बहुत सारे सब्जियां होती हैं, लेकिन मैं कुछ गिने चुने ही सब्जियां लगाती हूँ, जैसे कद्दू, भिंडी, खीरा, ककड़ी, करेला, लौकी, तुरई, पालक, धनिया, बहुत कुछ मैं लगा चुकी अभी आप लोगों को अपडेट दिखाऊंगी। तो आप लोगों ने अभी तक सब्जियां नहीं लगाई हैं तो अभी भी वक्त है, पंद्रह मार्च तक आप ये सारी सब्जियां लगा सकते हैं। एक बहुत ही ख़ास टिप है दोस्तों, जब भी आप गर्मियों की सब्जियां लगाने के लिए सीड्स ख़रीदें तो हाई ब्रीड के ही ख़रीदें, क्योंकि गर्मियों में थोड़ी सब्जियां सर्वाइव करने में प्रॉब्लम होती है, हाइब्रिड जल्दी तैयार हो जाती हैं। और ये मैंने लोकल मार्केट से लिया, दस दस रुपये पंद्रह पंद्रह रुपये से ऐसे सीड खरीदे हैं। इस तरह के खुले भी सस्ते मिल जाते हैं और रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा रहता है, जैसा कि आप लोग को मैं हमेशा दिखाती भी रहती हूँ। आइए चलते हैं अब अपने गार्डन टूर पे कि क्या-क्या लगा हुआ है, कौन-कौन सी सब्जियां लगा ली हैं, सब्जियों की ग्रोथ कैसी है, सारा कुछ मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। तो सबसे पहले देखिए ये पुदीना, ये है मदर प्लांट, यहाँ से लेके मैंने कटिंग लगाई थी और बहुत ही बढ़िया ग्रो हो चुकी हैं। और यहाँ बैंगन, इसमें दो फल लग चुके हैं। और जी ये रहे मेरे प्याज का अपडेट, दस दस रुपए की गड्डी लेके आई थी और ये देखिए जी लाजवाब ग्रोथ हुई है। और ये लगे हुए हैं मेरे लहसुन, इसकी ग्रोथ भी बहुत बढ़िया है। दिल खुश हो जाता है जब हम अपनी मेहनत को इस तरह से देखते हैं ना। तो एक्चुअली गार्डनिंग मेरा शौक़ है, ज़रूरत कितनी पूरी होती है कितनी नहीं होती है वो अलग चीज़ है, लेकिन जो खुशी मिलती है ना उसका आनंद ही अलग है, उसकी मतलब कोई कीमत ही नहीं है। खाली वक्त का सदुपयोग गार्डनिंग ही है, मेरा ऐसा मानना है। आप लोगों का क्या मानना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जी देखिए यहाँ पे लगी हुई है हरी भरी पालक। <laughs> दो दिनों पहले बारिश हुई थी, यहाँ बारिश से पालक पिट गई है और बाकी की बढ़िया चल रही है। तो पालक भी बहुत ही आसानी से लगने वाली सब्जी है, आप ज़रूर लगाएं। मिर्च की मैंने कई प्रकार की वैरायटी लगाई है, जब फलेंगी तभी दिखा पाऊँगी कि कौन-कौन सी है। यहाँ लहसुन और प्याज अगेन, प्याज से प्याज उगाने का अपडेट। और ये लौकी की सीडलिंग तैयार हो रखी है, इसे कुछ दिनों बाद करती हूँ ट्रांसप्लांट। कुछ यहाँ पे सीड रखे हुए हैं, जर्मिनेशन अभी हुआ नहीं है। दो ग्रो बैग मैंने पालक के और तैयार करे हैं, जब एक की हार्वेस्टिंग हो जाएगी तो दूसरी रेडी हो जाएगी। भाजी वर्गीय सब्जियों के लिए दोस्तों छोटे ग्रो बैग्स भी चल जाते हैं। ये दस दस इंची के हैं, ये चौड़ाई वाले हैं और इन सब में मैंने भाजियाँ लगाई हैं। इसमें मैंने शायद धनिया डाली है, टैग लगाना भूल गई। आप देखो इसके ना हाइट कम है बट हो जाएगी। और आ, पता नहीं इसमें हाँ करेला भी लगा दिया है मैंने। इसमें मैंने करेले की सीधी बुआई करी, यानी कि मैंने सीडलिंग तैयार नहीं की। सीधी बुआई का मतलब जैसे बीज को डायरेक्ट बोना सीधी बुआई कहलाती है। हाँ, करेले की मैं सीडलिंग तैयार करके भी ट्रांसप्लांट कर सकती थी, बट किया नहीं। मैंने लौकी की सीडलिंग तैयार करी थी और इसे ट्रांसप्लांट किए हुए दो दिन हो गए हैं और इसने अपनी जगह बना ली है। और यहाँ टमाटर फिर से लगा दिए हैं मैंने, आगे पीछे इस तरह से होते रहेंगे। ये विंटर वाली लगी हुई बीन्स है, इसे हटा दूंगी और फिर दोबारा गर्मियों वाले बीन्स लगाऊंगी। यहाँ मिर्च की वैरायटी नज़र आएगी आपको। साथ ही मैंने करेला, खीरा, ककड़ी और भिंडी भी बो दी है। मूली लगाना बाकी रह गया है। कुल मिला के मैंने इतनी ही सब्जियां लगाई हैं। मैं बहुत इजी टू ग्रोइंग सब्जियां लगाती हूँ और ऐसा ही करना चाहिए, जो आसानी से लग जाए छत पे सब्जियां वही हमें ग्रो करना चाहिए। हाँ, यदि आप बहुत अनुभवी हैं तो आप न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, बट मैं ज़्यादा तामझाम नहीं करती हूँ। इजी टू ग्रोइंग और अपनी ज़रूरत की सब्जियां ही मैं लगा लेती हूँ जो गर्मियों में आसानी से हो जाए और हमारी ज़रूरत पूरी हो जाए। ये अब आपको दिखाते हैं कि नुकसान क्या-क्या हुआ। तो दोस्तों देखिए, ये शिमला मिर्च छोटी सी पौध में फल लग गया था तो लगे रहने दिया मैंने। हालांकि इसे नहीं लगने देना चाहिए था क्योंकि अभी उसमें एनर्जी बहुत कम थी। तो कुल मिला के तो बाकी ठीक है, लेकिन ये देखिए जी, जिस पौधे में तीन शिमला मिर्च लगी थी वो पौधा ऐसे मरनासन हो गया है। रीज़न, मेरा जो डॉगी है ना उसने इसे खींच दिया था और मैंने फिर से दोबारा इसे दबाया है, देखें क्या होता है, होगा या नहीं होगा। तो ये नुकसान हुआ है। इतने सुंदर ये फल लगे हुए थे, अब इसको यूं ही लगा रहने देने का कोई मतलब नहीं है, तो इसलिए इसे मैं हार्वेस्ट कर ले रही हूँ। यदि ये अच्छे से चलता ना पौधा तो और बड़ा साइज़ इसका होता। चलिए कोई बात नहीं, गार्डनिंग में सारा कुछ होता है। मैं इसकी अब प्रूनिंग कर दूंगी और फिर से इसे सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। देखते हैं, फिंगर क्रॉस, मरे ना ये बच जाए। <laughs> और दोस्तों, मैं आप लोगों को एक मज़े की बात बताऊँ, ये शिमला मिर्च मैंने घर में आई हुई शिमला मिर्च के सीड से ही ग्रो किए हैं। एक और स्पेशल टिप है दोस्तों, जब भी आप घर में आई हुई शिमला मिर्च से पौधा जमाएं तो जो थोड़ी पकी हुई मेच्योर शिमला मिर्च होती है उसी के ही सीड को जमाएं। कई सालों के बाद पहली बार मेरे गार्डन में शिमला मिर्च मैं लगा पाई हूँ। मैंने लगातार कोशिश की और रिज़ल्ट आपके सामने है।
कहने का मतलब है दोस्तों कि हर हार सफलता का एक मूल मंत्र होता है। हर असफलता से हमें कुछ ना कुछ सीख मिलती है। तो बस कोशिश करते रहिए, एक ना एक दिन ज़रूर कामयाबी मिलेगी। तो दोस्तों, यही थी आज की छोटी सी वीडियो। I hope आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके मेरी छोटी सी फैमिली को बड़ा करने में मेरा सहयोग ज़रूर प्रदान करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। जय हिंद एंड बाय बाय।